Welcome to Vertex DBG Education's YouTube channel. Vertex DBG Education के यूट्यूब चैनल में मैं अहसन खान, आपका ट्रेनर, टीचर, एजुकेटर, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज भी हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, जो class 10th के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब वो एग्जामिनेशन चाहे स्टेट बोर्ड्स का हो या सीबीएसई बोर्ड्स का हो या आईसीएसई बोर्ड्स का हो, हर एक बोर्ड्स के मुताबिक ये चैप्टर, ये टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको थंबनेल से अंदाजा हो गया होगा कि हम लाइट चैप्टर का ये टॉपिक आज डिस्कस करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, मिरर्स से रिलेटेड है, यानी रिफ्लेक्शन की बात कर रहे हैं हम, Reflection of Light topic से। ठीक है, हम बात करेंगे कि Concave Mirror से कैसे इमेजेस, किस तरह के इमेजेस आपको बनते हैं अगर हम ऑब्जेक्ट को उसके सामने रखेंगे। टॉपिक वाइज ये मैं इसलिए ला रहा हूं ताकि ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट क्रिएट होते हैं, आप बच्चों को उसकी नॉलेज रहे और एग्जामिनेशन में इसकी वजह से आप ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ला सकें। ठीक है, लेकिन इसको शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आप लोगों से यह कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो यार प्लीज देरी मत करो, जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबा दो ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो अपडेट मिस नहीं कर सके। तो चलो बिना किसी देरी के हम इस टॉपिक को शुरू करते हैं जो कि है रिफ्लेक्शन फ्रॉम Concave Mirror, यानी रिफ्लेक्शन Concave Mirror में कैसे होता है और हमें इमेजेस किस तरह से प्रोड्यूस होते हैं। आप ये वीडियो मेरे साथ देखिएगा, अहसन खान के साथ। class 10th की साइंस का टॉपिक है ये, ऑप्टिक्स चैप्टर से, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप देख रहे हैं vertex DBG education, इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म। याद रखिए, आप नॉलेज जितना ज्यादा लेंगे उतनी ही ऊंचाइयों पे जाएंगे, क्योंकि education is the most powerful weapon that you can have. ठीक है, नेल्सन मंडेला ने कहा था इस चीज को। खैर चलो इसको हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं रिफ्लेक्शन फ्रॉम Concave Mirror. ठीक है, अब सबसे पहले तो एक थोड़ा सा इंट्रो यहां पे मैं देना चाहूंगा कि आखिर Concave Mirror किस तरह का मिरर है। तो हम जब बात करते हैं कर्व्ड सरफेस की, कर्व मतलब होता है मुड़ा हुआ, तो spherical mirrors have curved surface, hence they are also called curved mirrors. तो हम रिफ्लेक्शन की जब बात करते हैं तो जाहिर सी बात है हम मिरर्स की बात करते हैं, क्योंकि रिफ्लेक्शन तभी पॉसिबल है जब लाइट आपका सरफेस पे किसी टकरा करके सेम मीडियम में बाउंस बैक करेगा। इसी फिनोमिनन को हम क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन कहते हैं। ठीक है, कब होगा ये? जब आपका ऑब्जेक्ट ओपेक होगा, यानी हम मिरर्स की बात करते हो, मिरर्स एक साइड से ओपेक होते हैं, दूसरा साइड बहुत ही स्मूथ होता है ताकि रिफ्लेक्शन ज्यादा से ज्यादा हो सके। Spherical Mirror की जब हम बात करते हैं, Spherical Mirror एक ऐसा मिरर होता है जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होता है ना, वो किसी हॉलो स्फीयर ऑफ ग्लास का हिस्सा होता है, पार्ट होता है। Spherical Mirror को हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, एक होता है Concave Mirror और दूसरा होता है कॉन्वेक्स मिरर। तो जब हम Concave Mirror की बात करते हैं, केव ये वर्ड जब आता है, केव का मतलब होता है गुफा। इस केस में क्या होता है, Concave Mirror में रिफ्लेक्शन जो होता है लाइट का वो बेंट इन सरफेस पे होता है, यानी ये हिस्सा जो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ है, अंदर की तरफ धंसा हुआ है, बेंट इन है, यहां पर आपको लाइट का रिफ्लेक्शन होता है और जो बाहर वाला हिस्सा है वो ओपेक होता है। ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर की जब हम बात करते हैं, ये ऐसा मिरर होता है जिसमें रिफ्लेक्शन जो है लाइट का वो बल्ज्ड आउट सरफेस की तरफ होता है, यानी जो हिस्सा बाहर की तरफ बल्ज्ड आउट है आपको लाइट का रिफ्लेक्शन उधर होगा, अंदर वाला हिस्सा ओपेक होता है। तो ये डिफरेंस तो बहुत इजी है, आप अब जान गए कि Spherical Mirrors दो तरह के होते हैं, कॉनकेव और कॉन्वेक्स। अब हम यहां पर डिस्कस ये करने वाले हैं कि आखिर Concave Mirror की जब आप बात करते हैं तो उसमें ऑब्जेक्ट को हम कहां-कहां रख सकते हैं और इमेजेस कैसे कैसे बनेंगे। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, याद रखिएगा। तो हम यहां पर डिस्कस करेंगे types of images formed by a concave mirror depends upon its position in front of the concave mirror. अब अगर हम Concave Mirror की बात करें तो ये मिरर जो है आपको एक Concave Mirror है जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन सा होता है, बेंट इन, अंदर धसा हुआ हिस्सा इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है। चलो अब हम यहां पर प्रिंसिपल एक्सिस खींच देते हैं और ये आपका पोल हो गया। ठीक, अब हम यहां देखते हैं placement of object in front of a concave mirror, यानी Concave Mirror के सामने, जाहिर सी बात अगर आपको इमेज चाहिए तो मिरर के सामने आपको प्लेस करना पड़ता है ऑब्जेक्ट को। तो Concave Mirror के सामने ऐसी कौन कौन सी जगह है जहां पर आप ऑब्जेक्ट को प्लेस कर सकते हैं। अब थोड़ी बात तो मैं यहां बता दूं कि ये आपका पोल हो गया, ये वाला हिस्सा, ये कहलाता है फोकस, और फोकस से थोड़ी दूरी पर सेंटर ऑफ कर्वेचर हम ले लेते हैं। ठीक है, तो अब अगर हम ये देखते हैं यहां पर, तो सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट को between pole and focus place कर सकते हैं, यानी फोकस और पोल के बीच में हम इसको प्लेस कर सकते हैं ऑब्जेक्ट को। एक जगह ये हो गई। दूसरी जगह कहां प्लेस कर सकते हैं हम? फोकस पे भी तो प्लेस कर सकते हैं ऑब्जेक्ट को, ठीक है। तीसरी जगह कहां प्लेस कर सकते हैं? तीसरी जगह हम इसको प्लेस कर सकते हैं फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में। चौथी जगह कहां पे प्लेस कर सकते हैं? हम सेंटर ऑफ कर्वेचर पे प्लेस कर सकते हैं। पांचवी जगह कहां प्लेस कर सकते हैं? सेंटर ऑफ कर्वेचर के आगे, यानी beyond centre of curvature place कर सकते हैं। और लास्टली हम इसको इंफिनिटी पे प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये छह पोजीशंस हैं जहां पर आप ऑब्जेक्ट को प्लेस कर सकते हैं। सबसे पहला बिटवीन पोल फोकस, दूसरा एट फोकस, तीसरा between focus and centre of curvature, चौथा एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, पांचवा बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर और छठा एट इंफिनिटी। अब हम बारी बारी से इन छह केसेस को डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि जब ऑब्जेक्ट इन जगहों पे रहता है तो इमेज किस तरह का बनता है, कहां बनता है, किस नेचर का बनता है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे यहां पर। तो वीडियो के एंड तक बने रहना और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना। शेयर करने से नॉलेज भी बढ़ता है, इतना याद रखना, ठीक है। चलो अब इमेज के फॉर्मेशन की बात करते हैं Concave Mirrors की। पहला केस हम लेते हैं। पहले केस में हमने क्या किया, <clears throat> हमने ऑब्जेक्ट को कहां प्लेस कर दिया? Between pole and focus of the mirror. तो ये पोल है, ये फोकस है, इसके बीच हमने ऑब्जेक्ट को यहां प्लेस कर दिया। अब जब भी आप रे डायग्राम बनाएंगे, दो रेज लेंगे उसमें। अब इसमें जो पहली रे हमने ली, वो पहली रे ली के इस ऑब्जेक्ट के हेड से निकली और पैरेलल गई प्रिंसिपल एक्सिस के, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई। अब इसके रूल के हिसाब से अगर कोई रे Concave Mirror पर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल पड़ेगी तो वो फोकस से क्रॉस करती हुई रिफ्लेक्ट करेगी, जो यहां हुआ कि ये रे फिर फोकस से क्रॉस करती हुई रिफ्लेक्ट की, ठीक है। दूसरी जो इंसिडेंट रे हम लेंगे वो इस तरह से वो निकलती है कि वो रिफ्लेक्ट करने के बाद सेंटर ऑफ कर्वेचर से क्रॉस करेगी, ठीक है। ये दो रेज हमने ये ले ली यहां पर। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों रेज को, क्योंकि ये रेज अब यहां डाइवर्जिंग है, ये आगे जाके कहीं मिलेंगी नहीं बल्कि दूर होती चली जाएंगी एक दूसरे से, तो हम इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करते हैं और हमें लगता है कि इस पॉइंट से वो निकल के आ रही है रिफ्लेक्टेड रेज। पीछे करेंगे तो मिल जाएंगी, तो जहां पर ये मिलेंगी वहीं पे ये इमेज आपका बनेगा ऑब्जेक्ट का। अब यहां पर आपका जो ऑब्जेक्ट है किधर बन रहा है, उसकी पोजीशन है बिहाइंड दी मिरर, मिरर के पीछे।
अब नेचर की बात करें तो वर्चुअल है और इरेक्ट है, क्योंकि मिरर के पीछे बन रहा है तो मिरर के पीछे की दुनिया वर्चुअल होती है, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बन रहा है तो इरेक्ट है। तो नेचर क्या हो गया, वर्चुअल एंड इरेक्ट हो गया। और अगर हम साइज की बात करें तो ऑब्जेक्ट से बड़ा इमेज है, तो हम कहेंगे मैग्नीफाइड। तो इमेज के कैरेक्टरिस्टिक ये हो गए कि यहां इस केस में, केस वन में जब आप ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखते हैं तो आपका इमेज बनता है मिरर के पीछे, बिहाइंड द मिरर, वर्चुअल होता है, इरेक्ट होता है और मैग्नीफाइड होता है, यानी ऑब्जेक्ट से बड़ा होता है साइज में। चलो ये पहला केस हमने देख लिया। सेकंड केस की बात करते हैं। अब हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को उठा करके हम कहां रख देते हैं, फोकस ऑफ द मिरर पे। हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच से हटा के फोकस पे रख दिया हमने ऑब्जेक्ट को। अब यहां पर अगेन दोनों रो हमको उसी तरह से लेनी है जिस तरह से हमने इससे पहले वाले केस में लिया, यानी एक रे आपको पैरेलल गई प्रिंसिपल एक्सिस के और फोकस से क्रॉस करती हुई रिफ्लेक्ट कर गई। दूसरी रे आपको इस तरह से निकली के सेंटर ऑफ कर्वेचर से क्रॉस कर गई। नोटिस करने वाली बात यहां पे यह है कि ये दोनों ही रिफ्लेक्टेड रेज आपको एक दूसरे के पैरेलल चलती हैं। तो ये पैरेलल जब चलना शुरू होंगी तो हम कहते हैं ना मैथमेटिक्स में कि पैरेलल लाइंस इंफिनिटी पे जाके मिल जाती हैं, राइट। तो यहां पर हमें यह पता चलता है कि इमेज कहां बनेगा, इंफिनिटी पे, क्योंकि जहां पे रिफ्लेक्टेड रेज मिलेंगी, एक्चुअली में मिलेंगी, वहीं पे आपका बनेगा, ठीक है। तो यहां इमेज की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है क्या होता है कि कहां बना, लोकेशन कहां है, एट इंफिनिटी। कैसा बना तो रियल और इन्वर्टेड। अब नोटिस करो रेज नीचे जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस से और नीचे ही कहीं जाके मिलेंगी तो इमेज आपका उल्टा होगा, इन्वर्टेड होगा। रेज एक्चुअली में मिलेंगी इसलिए इमेज आपका रियल होगा और हाईली मैग्नीफाइड होगा, ऑब्जेक्ट से बहुत ज्यादा बड़ा बनेगा, ठीक है। तो सेकंड केस जिसमें ऑब्जेक्ट को आपने फोकस पे रखा, उस केस में ऑब्जेक्ट सॉरी इमेज आपका इंफिनिटी पे बनेगा, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा और हाईली मैग्नीफाइड होगा, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और खिसकाते हैं हमारे ऑब्जेक्ट को और खिसका करके हम इसको कहां रख देते हैं, खिसका करके करके रख देते हैं इसको between focus and centre of curvature, ठीक है। तो object is placed between the focus and centre of curvature, यानी हमने ऑब्जेक्ट को फोकस से उठा के फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रख दिया। यहां पे भी दो रेज लेंगे हम, इंसिडेंट रेज। एक रे अगेन हम ऐसी लेंगे कि आपके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई और सेंटर ऑफ कर्वेचर से सॉरी फोकस से क्रॉस करती हुई चली गई। दूसरी रे अगेन ऐसी ही जाएगी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से क्रॉस करती हुई जाएगी। अब ये दोनों रिफ्लेक्टेड रेज यहां नीचे मतलब मीट करेंगी बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर के आगे।
इस केस में हम बोलेंगे आपका इमेज कहां बनता है, beyond the centre of curvature, ठीक है, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर के आगे बना। रियल और इन्वर्टेड है क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बना और रेज एक्चुअली में मीट कर रही हैं, तो हम कहेंगे इमेज आपका रियल है, इन्वर्टेड है, मैग्नीफाइड है। जाहिर सी बात है ऑब्जेक्ट से ज्यादा बड़ा आपका इमेज है, तो इस केस में भी आपका जो इमेज होगा हम कहेंगे वो मैग्नीफाइड इमेज है, ठीक है। तो यानी इस केस में जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है तो इमेज आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के आगे बनेगा, बियॉन्ड बनेगा, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा और ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा, यानी मैग्नीफाइड होगा। अब हम ऑब्जेक्ट को फिर थोड़ा खिसकाते हैं और इस बार खिसका के हम रख देते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही, तो object is placed at centre of curvature itself, ठीक है। अब यहां पर पहली रे तो बड़े आराम से हम ले लेते हैं कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई और फोकस से क्रॉस कर गई। अब चूंकि ऑब्जेक्ट खुद सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है तो यहां पे हम ऐसी रे उसके हेड से नहीं ले सकते जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से क्रॉस करे रिफ्लेक्शन के टाइम में। तो हम यहां दूसरा रूल अप्लाई करते हैं कि इसकी जो रे है वो निकली फोकस से क्रॉस करती हुई और पैरेलल हो गई प्रिंसिपल एक्सिस के, तो ये वाला रूल हम यहाँ पे लेते हैं और जब ऐसा करते हैं तो ये वाली रिफ्लेक्टेड रे और ये वाली रिफ्लेक्टेड रे यहां मीट करती है सेंटर ऑफ कर्वेचर के ही नीचे। अब यहां पे हमको पता क्या चलता है कि इमेज कहां बना, at the centre of curvature. Image भी आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगा, रियल एंड इन्वर्टेड होगा, रेज एक्चुअली में मीट कर रही हैं इसलिए रियल इमेज बनेगा और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मीट कर रही हैं इसलिए इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। साइज की बात करें तो same size as the object, यानी जितना बड़ा आपका ऑब्जेक्ट है उतनी ही साइज का इमेज बनेगा यहां पर। तो ये चीज हमको यहां पता चली कि अगर हम ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही रखते हैं तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगा, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा और ऑब्जेक्ट की ही साइज का होगा, सेम साइज का होगा। अब हम ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा और खिसकाते हैं और खिसका करके हम कहाँ रख देते हैं, beyond the centre of curvature, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे हम ऑब्जेक्ट को रख देते हैं। अब यहां जब रखते हैं तो फिर से हम वापस से दो रेज लेते हैं लाइट की। पहली रे लेते हैं जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई और फोकस से क्रॉस कर गई, दूसरी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर को क्रॉस करके रिफ्लेक्ट हुई। अब यहां ये दोनों ही रिफ्लेक्टेड रेज जो हैं इस पॉइंट पे मीट करती है between centre of curvature and focus, और वहीं पर आपका इमेज बनता है। तो इसमें हमको पता चला कि इमेज कहां बना, between the focus and centre of curvature. Real और इन्वर्टेड है क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बना और रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली में मीट कर रही हैं। डिमिनिश्ड बना इमेज। अब यहां पे एक चीज आई क्या कि आपका इमेज ऑब्जेक्ट से छोटा हो गया।
ठीक है, तो जब आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के आगे है तो इमेज बनेगा फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, रियल और इन्वर्टेड होगा और ऑब्जेक्ट से छोटा हो जाएगा, डिमिनिश्ड हो जाएगा। अब हम ऑब्जेक्ट को और आगे बढ़ा के कहां फेंक देते हैं? इन्फिनिटी पे, यानी छठे केस, लास्ट केस में हम ऑब्जेक्ट को कहां रखते हैं? इन्फिनिटी पे रखते हैं। अब यहां पे भी रेज थोड़ा चेंज होंगी, ठीक है। अब हम जानते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो उससे आने वाली रेज हमेशा पैरेलल हो जाएंगी, यानी हम जो दो रेज लेने वाले हैं अब यहाँ पे, ये दोनों ही रेज आपको पैरेलल हो जाएंगी। एक रे इस तरह से आएगी कि पोल पे पड़ के उस सेम एंगल पे रिफ्लेक्ट कर जाएगी, और एक रे इस तरह से आएगी पैरेलल के रिफ्लेक्शन के बाद ये दोनों रिफ्लेक्टेड रेज फोकस पे मीट करेंगी, ठीक है। तो यहां हमें पता चलता है कि इमेज आपका कहां बनता है? फोकस पे बनता है। रियल और इन्वर्टेड है क्योंकि रेज एक्चुअली में मीट कर रही हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मीट कर रही हैं, और हाईली डिमिनिश्ड है क्योंकि इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है तो बड़ा होगा और उसका इमेज उसके कंपैरिजन में बहुत छोटा हो जाता है, ठीक है। तो नोटिस करने वाली बात है कि ऑब्जेक्ट जब इन्फिनिटी पे होगा तो इमेज फोकस पे बनेगा, रियल और इन्वर्टेड होगा और हाईली डिमिनिश्ड होगा। क्लियर है? ओके, चलो अब इसको समराइज कर लेते हैं जरा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समराइज कर लेते हैं कि आपका ऑब्जेक्ट का पोजीशन, इमेज का पोजीशन, नेचर और इमेज का साइज। तो अगर ऑब्जेक्ट आपका बिटवीन पोल एंड फोकस है तो आपका इमेज कहां बनेगा? बिहाइंड द मिरर बनेगा, वर्चुअल और इरेक्ट होगा, एनलार्ज्ड होगा यानी बड़ा होगा ऑब्जेक्ट से। फोकस पे रखेंगे तो इंफिनिटी पे इमेज बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा, हाईली एनलार्ज्ड होगा इमेज आपका। Between focus and centre of curvature रखेंगे तो बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा और एनलार्ज्ड होगा, ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा। एट सेंटर ऑफ कर्वेचर रखेंगे तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही इमेज बनेगा, रियल और इन्वर्टेड होगा, सेम साइज होगा जितना ऑब्जेक्ट का है। सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड रखेंगे तो between focus and centre of curvature बनेगा, रियल और इन्वर्टेड होगा, डिमिनिश्ड यानी ऑब्जेक्ट से छोटा इमेज होगा। और इंफिनिटी पे रखेंगे ऑब्जेक्ट को तो फोकस पे इमेज बनेगा, रियल और इन्वर्टेड होगा और बहुत छोटा हो जाएगा ऑब्जेक्ट से। तो हम नोटिस ये करते हैं कि हम जितना नजदीक रखते हैं मिरर के सरफेस के पोल के, उतना बड़ा इमेज हमको मिलता है, और जितना दूर ले जाते हैं उतना छोटा इमेज हो जाता है, ठीक है। तो ये समरी हो गई आपको Concave Mirror के इमेज फॉर्मेशन की। इसको याद रखना बहुत जरूरी है, कभी-कभी इससे रिलेटेड रे डायग्राम्स और क्वेश्चंस, केस बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाता है। आई होप ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ आपका एक डाउट क्लियर करूंगा मैं। तब तक के लिए thank you so much and have a nice day. और हाँ, जाने से पहले एक चीज और बोलना चाहूंगा कि अगर आप लोगों को कोई टॉपिक डिस्कस करनी है या स्पेशली कोई टॉपिक मुझे बताना है कि वो टॉपिक मैं क्लियर करूं आपका, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे इस चीज के बारे में बता सकते हैं। Thank you so much and have a nice day.